Welcome to my channel flower world से मैं हूँ हेमा। आज बात करने वाले हैं एक पॉपुलर house plant के बारे में, जो बहुत आसानी से मिलता है और बहुत ज़्यादा कलरफुल है और ऑलमोस्ट गार्डनिंग करने वाले के हर घर में मिल जाएगा। और ये इतना कलरफुल प्लांट है कि आप अगर बालकनी में बिना फूलों के गार्डन में इसको लगा देंगे तो एकदम से कलर एड कर देगा। प्रोपोगेट करने में बहुत आसान है और मेंटेन करने में भी काफ़ी ईजी है। साल भर चलने वाला यह perennial plant गार्डन की शान है। यह है कोलियस प्लांट, ये मेरे फेवरेट प्लांट है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके सॉइल मिक्सचर की। तो आप इसके लिए एक हिस्सा सैंड ले लीजिए, एक हिस्सा कंपोस्ट और एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लीजिए। मैं इसी तरह से सारे प्लांट के लिए सॉइल मिक्सचर रेडी करती हूँ। इस सॉइल मिक्सचर में आप कोलियस की कटिंग को लगा दीजिए, बहुत अच्छे से ग्रो कर जाएगा। बारिश का सीज़न किसी भी प्लांट के propagation के लिए सबसे बेस्ट होता है। मैंने कोलियस के प्लांट को एक महीने पहले कटिंग से इन गमलों में ग्रो किया है। कोलियस प्लांट को आप छोटे बड़े कोई भी गमलों में लगा सकते हैं। बड़े गमलों में आप एक साथ तीन से चार कटिंग लगा दीजिए, बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। जब प्लांट बड़ा हो जाए तो इस प्लांट को आप pruning ज़रूर करिए। कोलियस प्लांट के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है pruning. आप जितना अधिक pruning करेंगे प्लांट उतना ही घना और बुशी होता जाएगा। pruning नहीं करने से प्लांट लंबाई में रह जाएगा, घना नहीं हो पाएगा, इसलिए pruning ज़रूर करें। अब बात करते हैं इसकी लोकेशन की। तो इसे मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की धूप मिले या फिर इवनिंग की, ऐसी जगह पर रखिए या फिर जहाँ फिल्टर होके धूप आती हो या किसी बड़े पेड़ के नीचे रखिए। मैंने इसे बड़े प्लांट पेड़ के बीच में ही नीचे रखा हुआ है, जिससे इसे इसमें कलर मेंटेन रहता है। अब बात करते हैं इसकी वाटरिंग की। तो इस प्लांट पर आप daily watering करिए। गर्मियों में तो दो सुबह और शाम दोनों टाइम ही वाटरिंग करिए। फर्टिलाइज़र की बात करें तो इस प्लांट को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। साल में दो बार वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद दे दीजिए, पर्याप्त रहता है। या फिर डीएपी दो से तीन दाना गमलों के साइज़ के हिसाब से आप देते जाइए। आप जब इस प्लांट को नर्सरी से ख़रीद कर लाते हैं तो आप उसे पॉली बैग में ही रहने दीजिए। प्लांट बड़े हो तो आप उसकी कटिंग कर नए नए प्लांट बनाते जाइए। यह प्लांट नर्सरी में तीस रुपया से चालीस रुपये में मिल जाएगा। गर्मियों में इस प्लांट को बचाना थोड़ा मुश्किल रहता है। उस समय इस प्लांट को और भी गमलों के साथ में रखिए जिसमें इसे नमी मिलती रहे। गर्मियों में आप इसे दोनों टाइम पानी देते रहिए। कोलियस के प्लांट की मिट्टी में नमी बने रहना चाहिए, पर मिट्टी को सौगी ना करें, नहीं तो इसकी रूट गल जाएगी।